Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे William Blake की एक बहुत ही फेमस पोएम के बारे में, जिसका नाम है A Poison Tree. ये पोएम 1794 में उनकी कलेक्शन सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में पब्लिश की गई थी। पोएम 16 लाइंस की है जो फोर क्वाट्रेन्स यानी फोर लाइन स्टैंजा में बांटी गई है और हर क्वाट्रेन की राइमिंग स्कीम है A A B B. Friends, इस पोएम की थीम है एंगर एंड इमोशन। एंगर यानी गुस्सा, जो हमारे ऊपर दो तरह से इफ़ेक्ट दिखाता है। अगर हम अपने गुस्से के बारे में बात करें और उसे दूसरों से डिस्कस करें तो हम उससे आगे बढ़ सकते हैं और हमारा गुस्सा वहीं समाप्त हो सकता है। मगर अगर हम अपने गुस्से को दूसरों से शेयर ना करें, अपने अंदर दबा के रखें, तो वो बढ़ता जाएगा और हमारे लिए और दूसरों के लिए परेशानियां खड़ी कर देगा। पोएट यहाँ अपने गुस्से को एक एप्पल ट्री से कंपेयर करते हैं, जिसे वो कल्टीवेट करते हैं, नरिश करते हैं और फिर उस पेड़ के जहरीले फल खाकर उनका एनिमी मर जाता है। यानी ये एक तरह की पोएट की इमेजिनेशन है और इमेजरी का इस्तेमाल किया गया है पोएट ने अपनी बातें समझाने को। फ्रेंड्स, William Blake एक रोमांटिक एज के पोएट थे जिनका जन्म हुआ था 28 नवंबर 1757 में और उनकी डेथ हुई थी 12 अगस्त 1827 में। वो अपनी सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस उनकी कलेक्शन के लिए बहुत ही फेमस हैं, जिनमें उन्होंने कई तरह की पोएम्स लिखी हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। I was angry with my friend, यानी मैं अपने दोस्त से नाराज़ था, गुस्सा था। I told my wrath, my wrath did end. Friends, wrath का मतलब होता है गुस्सा या नफ़रत। तो मैंने अपने दोस्त को उस गुस्से के बारे में बताया, उससे अपना गुस्सा डिस्कस किया, जिससे जो वो गुस्सा था वो ख़त्म हो गया। यानी मैंने अपने फ्रेंड से अपने एंगर के बारे में, गुस्से के बारे में बात की और वो गुस्सा ख़त्म हो गया। I was angry with my foe. Foe यानी दुश्मन, यानी मैं अपने दुश्मन से नाराज़ था, गुस्सा था। I told it not, my wrath did grow. मगर ये बात मैंने उसे नहीं बताई, अपना गुस्सा उससे डिस्कस नहीं किया, जिसके कारण मेरा गुस्सा जो था वो और बढ़ गया। यानी दो केसेस हैं यहाँ पर। पहला, जब वो अपने दोस्त से नाराज़ होता है मगर उससे बात करने पर उसका गुस्सा ख़त्म हो जाता है, और दूसरा, जब वो अपने दुश्मन से नाराज़ होता है मगर वो उससे इस बारे में बात नहीं करता और धीरे-धीरे उसका गुस्सा बढ़ता चला जाता है।
And I watered it in fears night and morning with my tears. और मैंने अपने गुस्से को बिल्कुल किसी पौधे की तरह उगाया, उसे कल्टीवेट किया दिन रात अपने डर से और अपने आंसुओं से। यहाँ डर इस बात का है कि कहीं मेरे एनिमी को, मेरे दुश्मन को मेरे गुस्से के बारे में पता न चल जाए। और टीयर्स यानी आंसू इसलिए हैं क्योंकि वो अपना गुस्सा किसी से शेयर नहीं कर पा रहा है और धीरे धीरे उसका गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है। तो यहाँ पर उसके गुस्से को एक पौधे की तरह दिखाया गया है जो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। And I sunned it with smiles, और मैंने अपनी झूठी स्माइल से उस पेड़ को सूरज की रोशनी दी, यानी उसे बड़ा होने में और हेल्प किया। And with soft deceitful wiles, और अपने धोखेबाजी भरे चालों से। यानी ये जो प्लांट है ये बहुत ही अजीब चीज़ों से बड़ा हो रहा है, डर से, आंसुओं से, झूठी स्माइल से और धोखेबाजी भरी चालों से। इन सभी से ये जो एंगर का पौधा है, गुस्से का पौधा, वो धीरे धीरे बड़ा होता जा रहा है। And it grew both day and night, और वो पेड़ बड़ा होता गया दिन रात। Till it bore an apple bright, जब तक उसमें एक चमकीला सेब नहीं फल गया। And my foe beheld it shine, और मेरे दुश्मन ने उसे चमकते हुए देखा, उस फल को। And he knew that it was mine, और वो जान गया कि ये फल जो है वो मेरा है। यानी आखिर मेरे एंगर के जो पौधे थे उस पर एक फल आया एप्पल का, और अब मेरे दुश्मन की नज़र उस फल पे पड़ गई है। And into my garden stole, और वो छुप कर मेरे गार्डन में जहाँ पर वो पेड़ था वहाँ पर आया। When the night had veiled the pole, जब रात ने इस पोल को, इस धरती को ढक रखा था। वेल्ड का मतलब होता है ढकना और पोल का मतलब है यहाँ पर अर्थ यानी धरती। In the morning glad I see, और सुबह के समय मैंने खुशी से देखा। My foe outstretched beneath the tree, मेरा फो, मेरा दुश्मन उस पेड़ के नीचे आउटस्ट्रेच्ड था, यानी पीठ के बल पड़ा हुआ था, वो मरा हुआ था। यानी आखिरकार उसने मेरे उस पेड़ का वो जहरीला एप्पल खा लिया जिसे खाकर मेरा दुश्मन मर गया। यानी आखिरकार मेरे गुस्से ने मेरे दुश्मन की जान ले ली। अगर मैंने उससे बात की होती और अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया होता तो शायद ऐसा नहीं हुआ होता। यानी हमें अपने एंगर को कंट्रोल करना चाहिए और उसके बारे में बात करनी चाहिए। जितना हम उसे अपने मन में दबा कर रखते हैं वो उतना ही ज़्यादा जहरीला होता जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी William Blake की पोएम A Poison Tree.